अब तक हम 5 चप्टर पड़ चुके हैं विट स्लेबस सबसे कले क्लास में हमने स्लेबस क्या था सेकिंड में हमने सेट के थार में वहल किए फॉर्थ में हमने इंटरूइ वहल कि फ़िंजिविंग फिफמें हमने फॉर्थ चेप्टर की और एके साइन बड़े और में 5 छैप्टर में हमने एस दिफ्टों उसके बारे में सीखा कि कौन से दिफ्टोंस होते हैं किस किस की पोसिशन क्या क्या है अब हमारा नेक्स चैटर एक्टर एक्स जिसको हम बोलते हैं फ्रेजरग्राफी आई होप अब तक आपको सारे चार-5 के चाप्टर अच्छे से समझ में आयोंगे और उमी मैं चोड़ देना मैं के questions के reply कर दो अब ही next chapter स्टार्ट करते हम six chapter phraseography होती क्या है phraseography the writing of two or more words together without lifting the pen is called phraseography दो या दो सेज़्धा बिना pen या pencil को उठाओ वे लिखे होए words को phraseography करते हैं और छो इस फ्रेज़ॉघ्रो ग्राफिशसे result बोल पे हैं, देखो इसका first rule क्या होता है, the first word form of a phrasogram must occupy the position in which it would be written if it stood alone, अगर वो अकला खड़ा है, तो उस first word की position हमेशा उसी साब से लिखी जाएगी, जैसे हम लिखते है, how can they, how can they, कैसे लिखेंगे, how can they, अगर हमें लिखना है, I have, I have, देखो how का word जो हमेशा उन्दा लाइन बनता है, मैंने grammar logs में सिखा है था आप लोगों को, last class में जो grammar logs सिखे थे, उसमें how, why, they, can, सब सिखा था, तो how अगर उन्दा लाइन बनता है, तो पूरा word उन्दा लाइन ही और उसके बाद जो भी next word बनेगा, वो line तक चला जाएगा, जैसे I have है, I बना है और we have बना दिया, have मैंने बजाता है, we बनाएंगे on the line, तो have बनेगा, यह हमारा first reaction, जैसे first word form of a phraseogram, अगर अकेला खड़ा है, तो उसकी position उसके बनने वाले word से समझ में आगे, कि वो किस position पर बनेगा, on the line बनेगा, above the line बनेगा, through the line बनेगा, कैसे बनेगा, next, our first position word form may be slightly raised or lower to permit the stroke being written above, on the line, or through the line, first position से पता चलेगा, कि हमें कैसे stroke बनाने, line पे बनाने, line के through बनाने, या on the line बनाने, या line से उपर बनाने, जैसे example से समझते हैं, जैसे हम लिखते हैं, I thank you, I thank you, यानि कि देखो, first word, I, I you above the line, thank, thank के लिए ये, और you के लिए हमने बताया था कि, half circle लगेगा, जैसे हम बनाते हैं, with much, with, or much, with much, with much, with much कैसे बनाएगा, with का लगा, और much, about the line बनेगा, क्योंकि thank भी about the line बनता है, much भी about the line बनता है, तो इसलिए हमारा, दोनों words, about the line बनेगा, जैसे with which है, with, which, with का ये word हो गया, और which on the line बनता है, तो with, इस पर बनेगा, जैसे with each लिखते है, each, with each, with बनाएगा, और each बना गया, क्योंकि each जो हो, through the line बनता है, मैंशा, ये था हमारा, तो word की first position बता है, कि हमें word कौन से position बनाएगा, जैसे I thank you हो गया, I much हो गया, with much हो गया, तो दोनों words, about the line बनाएगा, क्योंकि इनकी दोनों की outlines, about the line रहती है, with which है, on the line बनता है, which, तो with बनाएगा, और which का हमने on the line बना दिया, with each है, with उपर बनाएगा, each हमेशा through the line जानत जब भी हम K, L और M के साथ I का sign बनाएगे, वो छोटा हो जाता है, जैसे I, M लिखते हैं, तो I बनाएगा, और ये M का stroke बनाएगा, I can, I बनाएगा, I बनाएगा, और ये can के लिए K बनाएगा, जैसे next हमारा होता है, I will, I will, I बनाएगा, L बनाएगा, ये M बनाएगा, I will ह sign KLM से जुड़ेगा, तो हमेशा छोटा हो जाएगा, ये हमारा होता है, next है हमारा rule, जिफ्तों H is used when he stand alone, अगर अकेला, H अकेला होगा, तो H बनेगा downward, ही अकेला होगा, तो H बनेगा हमेशा, जैसे हम लिखते ही, तो H downward आ गया, तो हमें लिखना ही में, ही में लिखना है, तो ही आ गया, और ये में का sign लग गया, ही में बन गया, अगर हमें लिखना है, ही शुड़ नो, जैसे ही शुड़ नो, तो कैसे लिखेंगा हम, ही बनाया, शुड़ बनाया, और ये नो का sign बना दिया हमें, ये हमारा ही शुड़ नो हो गया, next है हमारा rule है, tick h is written for he, if it is in the middle, अगर किस he middle में आ रहा है, तो हमेश्या tick वाला बनेगा, tick h बनेगा, if he may बनाना है, तो if through the line, फिर he और ये may, ये जो tick है, ये he है, जैसे next है, if he should know, तो कैसे बनाएंगे हम, if he should know को, देखो, जैसे if बनाया, he बनाया, should के बनाया और ये no का वो ये लगा दिया हमें, तो ऐसे बनाते हैं हमेश्या, ये थे हमारे अभी तक के rule, और अब मैं आपको कुछ phrases सीखाता हूँ, जैसे हमने एक सीखा था, I thank you, I thank you, तो कैसे बनाते थे, I बनाया, TH बनाया है, और यू का वो बल लगा दिया, अगर हमें लिखना है, I think you should, phraseography का मतलब ये निया है, कि सिफ दो ही वर्ड हो, दो, चार, दास, एक ही वर्ड में हम बना सकते हैं, जैसे, I think you should, ठीक है, और next word, अगर हम लिखें, I think you should be, तो कैसे बनाएं, I think you should be, through the line, मनलों हमें बनाना है, I have head, I have head, तो कैसे बनाएंगे, I बनाया, है, I have, और head के लिए, ये लगा दिया हमने, और और गया बना सकते हैं, मनलों हमें लिखना है, why do you, why do you, तो why बनाया, do बनाया, और ये you का sign लगा गया हमने, ठीक है, मनलों हमें लिखना है, next, कोई भी word लिखना है, what can be, can be, तो what बनाया, can or be, what can be हो गया है, अब कुछ gram log सीख लेते हैं, कि कुछ gram log के कैसे बनाते हैं, जैसे word होता, thank, या थेंक्ट